Hello friends, this is me Neha, welcome back to literature with Neha. तो हमारी आज की इस वीडियो का टॉपिक रहेगा poem London by William Blake. ये एक वर्ल्ड फेमस पोएम है और बहुत इंटरेस्टिंग है। बात करें विलियम ब्लेक की तो ये एक रोमांटिक पोइट थे, रोमांटिक एज के काफ़ी फेमस पोइट थे। इनके दो पोइट्री कलेक्शंस बहुत फेमस हैं, सॉन्ग्स ऑफ इनोसेंस और Songs of experience. तो इस पोएम को भी 1794 में इनके poetry collection songs of experience में ही पब्लिश किया गया था। ये पोएम एक शॉर्ट पोएम है, ज़्यादा लंबी नहीं है। इसमें केवल चार स्टेंजाज हैं और हर स्टेंजा एक क्वाट्रेन है। क्वाट्रेन का मतलब होता है एक ऐसा स्टेंजा जिसमें चार लाइंस होती हैं। पोएम की थीम्स हैं misery, pain, lack of freedom and loss of innocence. अभी आप इस पॉइंट को नोट कर लें और जब हम एक्सप्लेनेशन डिस्कस करेंगे तब आपको ईजिली समझ में आ जाएगा कि किस तरह से ये सारी थीम्स इस पोएम में लागू होती हैं। नेक्स्ट पॉइंट है टोन। इस पोएम की टोन क्रिटिकल है, मेलनकलिक है और बेसिकली सैड है। अब आते हैं पोएम के बैकग्राउंड पर। तो विलियम ब्लेक ने ये पोएम इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के दौरान लिखी थी, जब वॉर के कारण लंदन सिटी की हालत बहुत ख़राब थी, लोग बहुत दुखी थे और एक मिजरेबल लाइफ जीते थे। तो पोएम में दिखाया गया है कि पोइट लंदन की गलियों में घूमता है और घूमते घूमते वो एक्सपीरियंस करता है कि यहाँ के लोग बहुत दुखी हैं और उनका फ्रीडम पूरे तरीके से उनसे छिन चुका है। तो बेसिकली इंडस्ट्रियल रिवॉल्यूशन के दौरान लंदन सिटी में जो फियरफुल और मिजरेबल एनवायरनमेंट था उसे यहाँ पर पोइट ने डिस्क्राइब किया है। तो आई होप इतना आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब आते हैं पोएम के टेक्स्ट पर। I wander through each chartered street. Chartered street का मतलब है वो गलियाँ जिन पर वहाँ जो लोग रहते हैं उनका अधिकार न होकर किसी और का अधिकार हो। तो पोइट कहते हैं कि मैं लंदन की हर एक चार्टर्ड स्ट्रीट में घूमा, near where the chartered Thames does flow, और घूमते घूमते मैं उस जगह पर पहुँच गया जहाँ पर टेम्स रिवर बहती है। तो उस रिवर को देखने के बाद मुझे लगा कि ये रिवर भी एक चार्टर्ड रिवर है, इसका भी अपने पानी पर अधिकार नहीं है और ये अपने फ्रीडम के हिसाब से नहीं बह सकती। And mark in every face I meet, कि घूमते घूमते मैं जिन लोगों से मिला उन लोगों के फेसेस पर कुछ अलग तरीके के मार्क्स थे, कुछ अलग निशानियां थी। Marks of weakness, marks of woe, और वो मार्क्स थे वीकनेस के, परेशानी के। वो का मतलब होता है परेशानी, यानी अपनी विजिट के दौरान पोइट जिन लोगों से मिलता है वो सभी उसे दुखी और परेशान नजर आए।
In every cry of every man, in every infant's cry of fear, कि हर एक व्यक्ति, चाहे फिर वो कोई यंग मैन हो या फिर कोई इन्फेंट हो, मतलब कोई न्यू बॉर्न बेबी हो, हर एक व्यक्ति डर के कारण रो रहा था। न्यू बॉर्न बेबीज़ को डर था कि जिस जगह पर उनका जन्म हुआ है वो उनके लिए सेफ नहीं है। In every voice, in every ban, the mind foraged manacles I hear. Ban का यहाँ पर मतलब है रेस्ट्रिक्शंस, बंदिशें, कि London सिटी की आम जनता पर जो रेस्ट्रिक्शंस हैं, जो बंदिशें हैं, वो इतनी कठोर हैं कि उनके कारण लोग बहुत दुखी हैं और दुखी होकर रो रहे हैं, चिल्ला रहे हैं। तो उनकी इन दुख भरी आवाज़ों को मैं सुन सकता हूँ, फील कर सकता हूँ। बेसिकली यहाँ पर पोइट ने उस वक्त लोगों की जो मिजरेबल कंडीशन थी उसे बताया है। How the chimney sweepers cry. अब पोइट अपनी विजिट के दौरान देखता है कि किस तरह से चिमनी साफ करने वाले बच्चे रो रहे थे। यहाँ पर चिमनी स्वीपर्स हैं छोटे-छोटे बच्चे, क्योंकि चिमनी साइज़ में बहुत छोटी होती है तो कोई ग्रोन अप इंसान उनमें नहीं जा सकता, इसीलिए उन्हें साफ करने का काम अक्सर बच्चों से करवाया जाता है। तो जिन बच्चों का बचपन इतनी जल्दी छिन जाए वो ऑब्वियसली रोएंगे ही। एवरी ब्लैकनिंग चर्च अपील्स, कि छोटे-छोटे चिमनी साफ करने वाले बच्चे रो रहे थे, उन्हें इतना काम करना पड़ रहा है। ये बात चर्च अथॉरिटीज़ के लिए बहुत शर्मनाक है, क्योंकि फिर भी वो लोग कुछ भी नहीं कर रहे हैं। अपील्स का मतलब है शर्मनाक। And the hapless soldiers sigh runs in blood down palace walls. आगे पोइट कहता है कि इस लड़ाई में बहुत से सोल्जर्स की बेवजह जान गई, तो अब मैं उन सोल्जर्स की दर्द भरी आहें सुन सकता हूँ। साय का मतलब होता है आहें, और अब ऐसा लगता है जैसे उन इनोसेंट सोल्जर्स का खून महल की दीवारों से नीचे की तरफ बह रहा है। But most through midnight streets I hear how the youthful harlots curse, कि सबसे ज़्यादा तो आधी रात में गलियों में मैं सुनता हूँ कि किस तरह से यंग गर्ल्स जिन्हें अभी अभी प्रोस्टिट्यूट्स बनाया गया है वो कैसे अपनी इस नई बेरंग और दुखों से भरी ज़िंदगी को कर्ज देती हैं। कर्ज का मतलब होता है शाप देना। Blast the new born infants tear, कि उन प्रोस्टिट्यूट्स के न्यू बॉर्न बेबीज़ भी डर के कारण रोते हैं और उन्हें डर है अपने फ्यूचर का जो बहुत डार्क और मिजरेबल होने वाला है। And blights with plagues the marriage hearse. Poet ने यहाँ पर एक वर्ड यूज़ किया है मैरिज हियर्स। ये एक इमेजिनरी व्हीकल है जो लव और डेथ दोनों को एक साथ कैरी करता है। बेसिकली पोइट का मानना है कि उन प्रोस्टिट्यूट्स और उनके बच्चों के साथ जो होता है वो मैरिज हियर्स को बर्बाद कर देता है। मतलब इस तरह की जो शादियाँ होती हैं उनमें ना लव होता है ना ही डेथ। तो अब पूरी पोएम पढ़ने के बाद आपको क्लियर हो गया होगा जो थीम्स मैंने स्टार्टिंग में बताई थी वो कैसे पोएम में अप्लाई हुई है।
अब बात आती है पोएम के टाइटल की। तो पूरी पोएम में London सिटी के मिजरेबल सर्कमस्टेंसेस को डिस्कस किया गया है, तो इसीलिए पोएम का टाइटल London है। तो उम्मीद है ये पोएम आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी। ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आपने वीडियो को एंड तक देखा है तो थैंक यू सो मच। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching, keep learning.